तीन अगस्त के ईश्वरदान में आपका स्वागत है। परमात्मा कहते हैं, विकारों रूपी जहरीले सांपों को गले की माला बनाने वाले शंकर समान तपस्वी मूर्त भवा। शंकर जी के गले में दिखाते हैं सांप, हाथों में दिखाते हैं सांप। ये पाँच विकार जो लोगों के लिए जहरीले सांप हैं, इसलिए शंकर जी के हाथ में, गले में सांप दिखाते हैं। वो सांप क्या हैं? जिन्होंने हमें जकड़ा हुआ है। काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, लस्ट, एंगर, ग्रीड, ईगो, अटैचमेंट। ये पाँच विकार जो लोगों के लिए जहरीले सांप हैं, इसलिए शंकर जी को नीला दिखाते हैं। तो हम आत्माओं के अंदर भी बहुत सारा विष है, क्रोध का विष है, काम वासना का विष है, अहंकार का विष है। ये सांप आप योगी व प्रयोगी आत्मा के गले की माला बन जाते हैं। जब हम योग करते हैं, परमात्मा से कनेक्ट होते हैं, तो परमात्मा के प्यार से, उनके सुख शांति से हमें कोई और व्यक्ति सुख शांति देना दे, प्यार देना दे, व्यक्ति वस्तु से हमें सुख मिले ना मिले, लेकिन परमात्मा से जब वो मिल जाता है तो फिर हमारे अंदर ये सारे कंट्रोल में आते हैं। हमें गुस्सा नहीं आता कि तुम मुझे प्यार क्यों नहीं करते, मुझे पूछते क्यों नहीं हो, मुझे बोलते क्यों नहीं हो, मेरे से कॉन्टैक्ट में क्यों नहीं रहते हो तुम। यह है इंसान से मांगना। लेकिन जब परमात्मा से मिल रहा होता है तो फिर इंसान से मांगना हम बंद कर देते हैं। इसलिए हमें क्रोध भी नहीं आता, हमें अहंकार भी नहीं आता, हम ये भी नहीं बोलते कि तुम कौन हो, जानते हो, मेरे में तुम कुछ नहीं हो। ये सारी बातें जो आती हैं इसलिए आती हैं क्योंकि हम किसी से कुछ मांग रहे हैं, है ना। अहंकार दिखाना, मेरे बिना तुम कुछ नहीं हो, या मेरी वजह से सब कुछ तुम्हारे जीवन में है, ये सारी भी हम बातें करते हैं तो हम यही कहना, यही जताने की कोशिश करते हैं कि मेरे को रिस्पेक्ट दो, मुझे प्यार दो, मुझे मानो, मुझे पूछो। पर हम कहते हैं जब तुम्हारा कनेक्शन मुझसे हो जाता है तो तुम ये सब कुछ मांगना बंद कर देते हो। इसलिए तुम्हारा अहंकार खत्म हो जाता है, क्रोध खत्म हो जाता है, ईर्ष्या खत्म हो जाती है, घृणा खत्म हो जाती है, नफरत खत्म हो जाती है। तो यह आप ब्राह्मणों व ब्रह्मा बाप के अशरीरी तपस्वी शंकर स्वरूप का यादगार आज तक भी पूजा जाता है। शंकर जी की पूजा करी जाती है क्योंकि हमने अभी जो तपस्या करी थी इन सारे विकारों को जीतने की, उसकी यादगार बन चुकी है। क्या? शंकर जी की मूर्ति के रूप में। और हम तपस्या में दिखाते हैं, थोड़ी सी आंखें बंद रहती हैं उनकी, तीसरा नेत्र खुला रहता है। और चंद्रमा दिखाते हैं, मतलब कि चांद सितारों की दुनिया से पार ब्रह्मांड में, रातों राल प्रकाश की दुनिया, ब्रह्मांड में हम बिंदु स्वरूप परमात्मा शिव को याद कर रहे हैं उस ब्रह्मांड में। दूसरा, ये सांप खुशी में नाचने की स्टेज बन जाते हैं। ये स्थिति स्टेज के रूप में दिखाते हैं। तो जब विकारों पर ऐसी विजय हो तब कहेंगे तपस्वी मूर्त प्रयोगी आत्मा। omshanti.